और गाइज इस बार मेरे कार में देखो ये लोग क्या किए हैं, ये पूरा रिम जो है, ये रिम देखो पूरा स्क्रैच आ गया है पूरा, साथ में टायर काट दिए हैं ये लोग, ये फेविक्विक से चिपकाए हैं, टायर काट दिए हैं। ये तो मैं अपने गाड़ी का पहले से वीडियो बनाया था इसलिए मैं उनको पुराना वीडियो दिखाया, तो उन लो, वो लोग ये मान ही नहीं रहे थे, बोल रहे थे यहाँ कैसे हो जाएगा। मैं जब पुराना वीडियो दिखाया, ये देखो ये पूरा टेढ़ा हो चुका है गाइस, देख लो गाइस, ये देख लो पूरा रनिंग बोर्ड मेरा यहाँ से मोड़ दिए हैं, ये रनिंग बोर्ड या फिर इसको जो भी बोलते हैं, ये पूरा मुड़ गया है मेरा। यहाँ पे देखो डेंट है, ये भी ये लोग नहीं मान रहे थे, तो गाड़ी में बनवाने दिया था, गाड़ी मेरी ये लोग बना के तो दे दिए। और साथ ही में पेंट की क्वालिटी देखो, ये देखो, ये देखो, ये देख रहे हो पेंट की क्वालिटी इतनी सही नहीं है, कोई भी पकड़ लेगा कि गाड़ी रीपेंट हुई है। साथ में ये देख लो, ये है इन लोग का काम। तो टाटा की सर्विस भाई मुझे एकदम अच्छी नहीं लगती है। मैं बार बार इन लोग के ऊपर वीडियो बनाता हूँ, फिर ये लोग वही काम करते हैं, बार बार वीडियो बनाता हूँ फिर ये लोग वही काम करते हैं। तो गाइस ये लोग किसी की सुनते नहीं है। टाटा की गाड़ी लेना तो एक बार चेक कर लेना आपके इधर सर्विस सेंटर कैसा है। और मुझे अगर ये परेशान करती तो बाप रे बाप, मैं तो इसको थक के बेच ही देता, इसका जैसा सर्विस सेंटर है। क्योंकि गाड़ी आप एक बार लोगे सर्विस सेंटर में आपका काम बहुत बार पड़ने वाला है। तो गाइस सबसे ज़्यादा आपका काम सर्विस सेंटर से होने वाला है, तो सर्विस सेंटर जरूर देख लेना आपके एरिया में सही है कि नहीं है, देन आप टाटा की गाड़ी लेना। ऐसा नहीं है कि आप एक बार गाड़ी ले लिए तो टाटा के सर्विस सेंटर में आपका कोई काम ही नहीं पड़ेगा, डेफिनेटली पड़ेगा। Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to your YouTube channel. So guys आप देख सकते हो गाड़ी हमारी बन के आ चुकी है, यहाँ पे आप देख सकते हो। गाइस कार मेरी एक दो हफ्ते पहले ही मुझे बन के मिल गई थी, बट गाइस मैं थोड़ा सा अभी इसको चला रहा था, टाइम नहीं मिल रहा था वीडियो बनाने के लिए, इसीलिए मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ अपनी गाड़ी का। तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके की दिख रही है, कार पूरी बन के आ चुकी है हमारे पास। यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पे देख सकते हो गाइस बोनेट हमारा पूरा चेंज हुआ है, नया बोनेट लगा है। और मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे बोनेट चेंज हुआ है और साथ में पूरा बोनेट नया लगा है, ये देख सकते हो। इसके जो हेडलाइट्स थे यहाँ पे ये देख लो, एक ये, एक ये भी चेंज हुआ है मेरा, ये भी चेंज हुआ है, ये अंदर का लोहा चेंज हुआ है, ये लॉक चेंज हुआ है, और साथ में ज़्यादा कुछ तो और चेंज नहीं हुआ है। और इसका ये जो होता है एसी कंडेंसर, कंडेंसर या फिर इसको रेडिएटर भी बोलते हैं, ये चेंज हुआ है। तो गाड़ी में ये ये नहीं चेंज हुआ है। बम्पर, बोनट, दोनों हेडलाइट, ये ये ग्रिल नहीं, सिर्फ ऊपर वाला ये, और अंदर का लोहा होता है ये रेडिएटर या फिर इसको एसी कूलेंट जो कूल करता है, एसी कंडेंसर बोल लें, सब कुछ चलेगा, वो चेंज हुआ है। तो इतना चीज़ चेंज हुआ है। गाड़ी में बिल जो बना है वो बिल मैं साइड में लगा दूंगा, इकसठ हज़ार कुछ रुपए का बना है या फिर साठ हज़ार कुछ रुपए का, आप देख लेना, स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। मुझे तीन हज़ार देना पड़ा है, बारह सौ रुपये फाइल चार्ज प्लस एक हज़ार का ये दोनों है, एक हज़ार या फिर आठ सौ का। और ये जो बोनट पेंट हुआ है इसमें कुछ जो टैक्स होते हैं पेंट के वो देना पड़ा है। और साथ में गाइज मुझे देना पड़ा है यहाँ पे और भी नट बोल्ट का थोड़ा बहुत पैसा, ठीक है। गाड़ी कुछ इस तरीके की लग रही है, आप देख सकते हो। गाड़ी में कुछ मैं Modification कराया हूँ, आपको अगर पता चल गया तो comment कर देना, अगर नहीं पता चला है तो कल या परसों मैं एक वीडियो डालूंगा क्या Modification कराया हूँ।
काफ़ी ज़्यादा गाड़ी अच्छी लग रही है, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत Modification कराया हूँ, गाड़ी बहुत ही प्यारी लग रही है। तो आपको पता लग गया, comment कर देना अगर नहीं पता है तो कल परसों मैं वीडियो डाल दूंगा क्या Modification मैं अपने कार में कराया हूँ। काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, आप देख सकते हो गाइज, आपको पता लग जाएगा अगर आप ध्यान से देखोगे क्या चीज़ मॉडिफाई मैं कराया हूँ। बाकी गाइज अब अब मैं आपको बता देता हूँ सर्विस सेंटर का एक्सपीरियंस कैसा रहा मेरा। तो भाई मैं आपको बताना चाहूँगा सर्विस सेंटर जो है ना, ये सुधरने वाले नहीं है टाटा वाले। मैं बार बार वीडियो बना के परेशान हो गया। ये शायद मेरी ही गाड़ी के साथ ऐसा करते हैं या फिर सबके साथ करते हैं, I don't know, but guys मेरे साथ तो हर बार ये लोग करते हैं। अभी देखो इस बार क्या हुआ है, मैं गाड़ी बनवा के निकाला। गाइज मैं आपको बता दूं, गाड़ी सर्विस सेंटर में किसी भी काम से दो, चाहे वो सर्विस के लिए ही क्यों ना दो, पूरे गाड़ी का वीडियो बनाया करो, then आप लोग गाड़ी सर्विस सेंटर में दिया करो। ये लोग गाड़ी में स्क्रैच मार देते हैं और मेरे में देखो इस बार क्या हुआ है, ये पूरा रिम जो है, ये रिम देखो पूरा स्क्रैच आ गया है पूरा, साथ में टायर काट दिए हैं ये लोग, ये फेविक्विक से चिपकाए हैं, टायर काट दिए हैं। ये तो मैं अपने गाड़ी का पहले से वीडियो बनाया था इसलिए मैं उनको पुराना वीडियो दिखाया, तो उन लो, वो लोग ये मान ही नहीं रहे थे, बोल रहे थे यहाँ कैसे हो जाएगा। मैं जब पुराना वीडियो दिखाया तब वो लोग माने और बोले हम आपको रिम चेंज करके देंगे, कभी आपका एक्सीडेंट होगा तो क्लेम करके उसमें चेंज कर देंगे। मतलब मेरा ही इंश्योरेंस क्लेम करके वो लोग दूसरा लगाएंगे, अपने पास से नहीं दिए वो लोग। तो यहाँ पे देख लो, ये उन लोग की गलती है, ये किए हैं, टायर कट गया है मेरा गाड़ी कहीं भी साइड वगैरह करने में, क्योंकि यार बहुत सारे जो उनके में कर्मचारी हैं, जो स्टाफ हैं, वो बहुत ज़्यादा नहीं है अच्छे गाड़ी चलाने में, और उन्हीं लोगों को मेरी गाड़ी दे दी है और वो लोग गाड़ी ठोक के देखो टायर फाड़ दिए हैं, यहाँ पे स्क्रैच कर दिए हैं। और सबसे बड़ी बात एक और चीज़ की है, वो तो वो लोग बिल्कुल ही नहीं मान रहे थे। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देख लो, ये रनिंग बोर्ड है ना, रनिंग बोर्ड, ये देखो ये पूरा टेढ़ा हो चुका है गाइस, देख लो गाइस, ये देख लो पूरा रनिंग बोर्ड मेरा यहाँ से मोड़ दिए हैं। ये रनिंग बोर्ड या फिर इसको जो भी बोलते हैं, ये पूरा मुड़ गया है मेरा। यहाँ पे देखो डेंट है, ये भी ये लोग नहीं मान रहे थे। तो गाड़ी मैं बनवाने दिया था, गाड़ी मेरी ये लोग बना के तो दे दिए। और साथ ही में पेंट की क्वालिटी देखो, ये देखो, ये देखो, ये देख रहे हो पेंट की क्वालिटी इतनी सही नहीं है, कोई भी पकड़ लेगा कि गाड़ी रीपेंट हुई है। तो काम तो हुआ है बट मेरे मन लायक काम नहीं हुआ है गाइज, उतना बढ़िया काम नहीं हुआ है। बाकी गाड़ी आपके सामने है, गाड़ी तो सब कुछ नया लग गया है, ये सब कुछ नया लग गया है। ये मेरा वो लोग चेंज नहीं कर रहे थे, इसमें छोटा सा नक्का टूटा था हेडलाइट का, तो वो लोग चेंज नहीं कर रहे थे। तो मैं सर्वेयर से बात किया बहुत ही पोलाइटली, बहुत ही प्यार से, और वो मेरे को ये भी क्लेम में दे दिए। तो जो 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 पार्ट टूटा था सारा मेरा चेंज हो चुका है। गाड़ी आप देख सकते हो आपके सामने है, कैसी थी कैसी हो गई, साइड में फोटो लगा दूंगा, देख सकते हो कैसी थी गाड़ी लड़के, कैसी हो गई, पूरा बन गया। तीन हज़ार रुपये मुझे देना पड़ा और बाकी वॉशिंग वगैरह का भी इसमें पैसा इंक्लूडिंग इंक्लूड है। और बाकी साढ़े चार हज़ार का ये लोग बिल बनाए थे, बट मैं जब उनको ये दिखाया कि ये सब आप मेरी गाड़ी के साथ क्या किए हो, तब जाके उन्होंने मुझे पंद्रह सौ का डिस्काउंट दिया। साथ में ये देख लो, ये है इन लोग का काम। तो टाटा की सर्विस भाई मुझे एकदम अच्छी नहीं लगती है।
मैं बार बार इन लोग के ऊपर वीडियो बनाता हूँ, फिर ये लोग वही काम करते हैं। बार बार वीडियो बनाता हूँ, फिर ये लोग वही काम करते हैं। तो गाइज़ ये लोग किसी की सुनते नहीं है। टाटा की गाड़ी लेना तो एक बार चेक कर लेना आपके इधर सर्विस सेंटर कैसा है, आपके कोई नोन में या फिर आपका कोई फ्रेंड जो भी हो, अगर वो टाटा की गाड़ी रखा है, सर्विस सेंटर उसको पता है कैसा है, तभी गाड़ी लेना। अदरवाइज भाई टाटा की गाड़ी सर्विस में उतनी अच्छी नहीं है, बाकी गाड़ी एक नंबर की है, सर्विस इसका उतना बढ़िया नहीं है। बाकी गाइज अब इंसान भी थक जाता है ना, एक ही चीज़ के लिए आप बार बार सर्विस सेंटर में जा रहे हो, बार बार उनको बता रहे हो कि आप मेरी गाड़ी के साथ ऐसा मत करो। मैं जब भी गाड़ी लेके जाता हूँ, कुछ बनवाने लेके जाता हूँ, अगर मैं इधर बनवाने लेके जाऊँगा तो पीछे या फिर साइड में कहीं और ये लोग स्केच स्क्रैच करके दे देंगे। और भाई बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ है। मेरे एक फ्रेंड है अश्वनी भैया, आपको पता होगा, पीले कलर की altroz है, गोल्डन कलर की, उनका भी यही यार ये लो, ये लोग किए थे। तो गाइस बताओ कोई कंप्लेन क्यों ना करे। मैं तो अब थक चुका हूँ यार, इंसान खुद ही थक जाता है बार बार बोल बोल के। अब मैं जाता हूँ अपनी गाड़ी का वीडियो बना लेता हूँ, इन लोग को गाड़ी दे देता हूँ और मैं वो वीडियो बाद में देखता हूँ और इन लोग को दिखाता हूँ अगर कुछ हुआ रहता है तो। और मैं जब भी गाड़ी देता हूँ कुछ ना कुछ ये लोग अपने से खुरपात जरूर करेंगे। खुरापाती दिमाग है इन लोगों का, पता नहीं क्या आएगा इन लोग को, पता नहीं कुछ आता है कि नहीं आता है। ये लोग मुझे समझ में नहीं आता है दूसरे के गाड़ी के साथ ऐसा क्यों करते हैं भाई, ऐसा क्यों करते हैं। साथ में गाइज मैं ये देख लो यही गाड़ी है, इसमें मैं कुछ Modification कराया हूँ छोटा सा, आपको पता लग गया होगा तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, comment कर देना, नहीं पता है तो एक दो दिन में इसका वीडियो बना दूंगा। काफ़ी अच्छा Modification है, अगर आपके पास tata altroz है आप ये करा सकते हो। गाड़ी बहुत ही ज़्यादा मतलब चेंज आपको लगने वाला है, चेंज दिखने वाली है अगर आप ये काम कराते हो तो। तो यही है गाड़ी, पूरी साइड से देख लो, सामने से देख लो, एकदम एक नंबर बन गई है। लेकिन हाँ उतना बढ़िया काम नहीं हुआ है, लाइक जैसे अगर पेंट वगैरह की बात करें तो उतना बढ़िया से पेंट नहीं हुआ। इस पर रबिंग वो लोग करके दिए ही नहीं है, कभी भी रबिंग करके नहीं देते हैं किसी भी साइड का अगर मैं पेंट कराता हूँ तो। अब बात कर लेते हैं इसका, तो इधर भी आप देख सकते हो सब कुछ एकदम बढ़िया से हो चुका है काम मेरा, गाड़ी एकदम नई हो चुकी है। बस वही दिक्कत है सर्विस सेंटर से। गाइस देखो मैं टाटा की बुराई नहीं करता हूँ, क्या करूँ यार, मैं टाटा की गाड़ियों की कभी बुराई नहीं करता हूँ। ये गाड़ी मेरी बहुत सही है, कभी मुझे परेशान नहीं करती है। और मुझे अगर ये परेशान करती तो बाप रे बाप, मैं तो इसको थक के बेच ही देता, इसका जैसा सर्विस सेंटर है। ये गाड़ी भगवान का बहुत बड़ा आशीर्वाद है मेरे ऊपर कि मेरे लिए बहुत सही है। और मुझे सिर्फ लड़ने भिड़ने पे ही जाना पड़ता है टाटा के शोरूम, अदरवाइज मैं नहीं जाता हूँ खाली सर्विस कराने, और कहीं लड़ जाती है तब जाता हूँ। तो गाइज आप यहाँ से भी देख सकते हो गाड़ी बहुत बढ़िया हो चुकी है। मैं उसमें, मैं इसमें कुछ चेंज भी कराया हूँ, मैं आपको कल परसों में वीडियो बना के दिखा दूंगा। बाकी गाइज मैं आपको बताना चाहूँगा कि बस यार टाटा का सर्विस सेंटर से मैं दुखी हूँ। प्लीज़ यार टाटा वालों कुछ करो, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो अपने सर्विस सेंटर को सही करो। कस्टमर कितना परेशान रहेगा, दस बारह लाख रुपए लगा के फिर बार बार अपनी ही गाड़ी में स्क्रैच पाए, तो ये भी अच्छी बात नहीं है। और गाइज मैं सच बोल रहा हूँ, मैं उन लोग को ये वीडियो दिखाया था, ये देखो ये वही लोग किए हैं यार, किसी की गाड़ी है कोई इतना प्यार से रख रहा है और आप लोग ऐसे रफली चला के उसका ये हाल करोगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये लोग बिल्कुल अपनी गलती नहीं मानते, लेकिन मैं हर बार वीडियो बना लेता हूँ अपनी गाड़ी का सर्विस सेंटर में देने से पहले, ये लोग अपनी गलती मान लिए। और गाइस क्या है ना, हम ऊपर ऊपर वीडियो बनाते हैं, इसका मेरे पास वीडियो नहीं था, नहीं तो ये भी मैं उन लोग से बोलता कि मेरा सही करके दो जो ये वो लोग किए हैं। तो भाई टाटा की गाड़ी बहुत बढ़िया है, टाटा कंपनी बहुत बढ़िया है, बस इसका थोड़ा सा सर्विस सेंटर ख़राब है। सर्विस सेंटर सही हो जाए तो भाई सब कुछ सही हो जाएगा। तो अपने साइड अगर आप, मैं बार बार अपने हर वीडियो में बोलता हूँ टाटा से रिलेटेड जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ कि अपने तरफ का सर्विस सेंटर देख लेना, अगर सही है तो आप ले सकते हो टाटा की गाड़ी, अगर नहीं सही है तो भाई 10 लाख रुपया 12 लाख रुपया लगा रहे हो, 20-20 25-25 लाख रुपया हैरियर में लोग लगा रहे हैं, सफारी में लगा रहे हैं, ठीक है, पंच आप लोग ले रहे हो सस्ते गाड़ी में, altroz ले रहे हो, तो भाई प्लीज़ चेक करके लो, क्योंकि गाड़ी आप एक बार लोगे सर्विस सेंटर में आपका काम बहुत बार पड़ने वाला है। तो गाइस सबसे ज़्यादा आपका काम सर्विस सेंटर से होने वाला है, तो सर्विस सेंटर जरूर देख लेना आपके एरिया में सही है कि नहीं है, देन आप टाटा की गाड़ी लेना। ऐसा नहीं है कि आप एक बार गाड़ी ले लिए तो टाटा के सर्विस सेंटर में आपका कोई काम ही नहीं पड़ेगा, डेफिनेटली पड़ेगा। सो गाइस यही था आज के इस वीडियो में, गाड़ी बन चुकी है। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो कल परसों में आएगा, जरूर देखना गाड़ी में क्या क्या मैं Modification कराया हूँ। देन आज का वीडियो यहीं पे बंद करते हैं, चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम भाई लोग।